भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच में लगातार तीसरे दिन भी भारतीय टीम का दबदबा रहा। बात चाहे गेंदबाजी की हो या फिर बल्लेबाजी की, अंग्रेजों के मुकाबले भारतीय खिलाड़ियों का ही बोलबाला रहा है। जी हां, आपको बता दें कि बेशक दूसरी पारी में भारत के टॉप ऑर्डर बल्लेबाजों का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा। इसके बावजूद स्पिन गेंदबाज रविचंद्रन अश्विन ने तूफानी बल्लेबाजी कर अंग्रेज गेंदबाजों के परखच्चे उड़ा दिए। गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी में भी अश्विन ने कई बड़े विश्व रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए। गेंदबाजी में पाँच विकेट लेने वाले रविचंद्रन अश्विन ने 106 रन की शतकीय पारी खेलकर इतिहास रच दिया है। पहली पारी में स्टार बल्लेबाज रोहित शर्मा और ऋषभ पंत की तूफानी बल्लेबाजी का दबदबा रहा, तो वहीं दूसरी पारी में टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली और रविचंद्रन अश्विन ने शानदार बल्लेबाजी की। इसके अलावा एक और भारतीय गेंदबाज ने डटकर अंग्रेज गेंदबाजों का सामना किया। जी हां, दरअसल हम बात कर रहे हैं हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में डेब्यू करने वाले तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज की। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो मोहम्मद सिराज भी शतकीय पारी खेल सकते थे, लेकिन दूसरे छोर से किसी बल्लेबाज का साथ न मिलने की वजह से सिराज यह कारनामा करने से चूक गए। चार सौ बयासी रन के विशाल लक्ष्य का पीछा करने उतरी इंग्लैंड की टीम बिल्कुल हार के कगार पर खड़ी है। जी हां, आपको बता दें कि दूसरी पारी में मात्र तिरपन रन के स्कोर पर इंग्लैंड की टीम तीन विकेट गंवा चुकी है, जबकि अभी भी बाकी दो दिन बचे हैं। ऐसे में अब कोई चमत्कार ही अंग्रेजों की हार टाल सकता है। दरअसल क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो सीरीज के पहले मैच में भारत की करारी हार के बाद अंग्रेज गेंदबाज भारतीय बल्लेबाजों को हल्के में ले रहे थे, लेकिन शर्मनाक हार के बाद बौखलाए भारतीय बल्लेबाजों ने जबरदस्त पलटवार किया है। भारत की तरफ से गेंदबाज हो या फिर बल्लेबाज, सभी ने दमदार प्रदर्शन किया है। खासतौर पर रोहित शर्मा, ऋषभ पंत, रविचंद्रन अश्विन और मोहम्मद सिराज की तूफानी बल्लेबाजी के सामने इंग्लैंड के दिग्गज गेंदबाज भी घुटने टेक दिए।